कहाँ पर थे हम? हम्म, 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 हम्म। हाँ चलो देखो, प्रश्न वाली में बारह तक के सवाल का उत्तर मैंने आपको बता दिया था। तेरह नंबर की बात करें, तेरह नंबर का मुझे लगेगा कि करवाना चाहिए तो करवाऊंगा, अदरवाइज सीधे उत्तर लिखवाऊंगा। तीन सौ रुपये, एक रुपये, दो रुपये, दो रुपये वाले सिक्के की संख्या, ठीक है चलिए बता देता हूँ। तीन प्रकार के सिक्के हैं, एक रुपये वाला, एक दो रुपये वाला और एक सिक्का है पाँच रुपये वाला, है ना, ठीक है। चलिए दो रुपये वाले सिक्कों की संख्या पाँच रुपये वाले सिक्कों की संख्या से तीन गुनी है, दो रुपये वाले की संख्या पाँच रुपये वाले से तीन गुनी है, यानी कि इसकी तुलना में इसकी संख्या तीन गुनी है, है ना, ठीक है, है ना। और सिक्कों की कुल संख्या एक सौ साठ है, ठीक है, एक सौ साठ है। तो एक काम करें, तीन एक्स और एक्स मान ले, सिक्कों की संख्या तीन एक्स और एक्स मान ले, और कुल सिक्कों की संख्या एक सौ साठ है, तो एक सौ साठ में से तीन एक्स और एक्स गया, चार एक्स गया, तो इधर सिक्कों की संख्या एक सौ साठ माइनस चार एक्स बचेगी, चार एक्स गया ना तो एक सौ साठ माइनस चार एक्स सिक्के बचेंगे, ठीक है। और कुल धन तीन सौ है, तो चलिए कुल धन जोड़ लें, जोड़ लें तो एक रुपये के सिक्के से बनने वाला कुल धन एक गुणा एक सौ साठ माइनस चार एक्स प्लस दो रुपये के सिक्के से बनने वाला कुल धन दो गुणा तीन एक्स प्लस पाँच रुपये के सिक्के से बनने वाला कुल धन पाँच गुणा एक्स। तो कुल धन, और ये कुल धन किसके बराबर दिया है हमें, तीन सौ रुपये। ये कुल धनराशि किसके बराबर दी है हमें, तीन सौ रुपये के बराबर दी है, ठीक है। चलिए अब देखिए, माइनस चार एक्स, छः एक्स, छः और पाँच ग्यारह एक्स, ग्यारह माइनस चार सात एक्स, सात एक्स प्लस एक सौ साठ बराबर तीन सौ, तीन सौ में से एक सौ चालीस बचा, सात दूनी, तो एक्स बराबर बीस आएगा। एक्स बराबर बीस का मतलब है प्रत्येक प्रकार के कितने कितने सिक्के हैं, तो एक्स बराबर बीस रखो तो बीस तिया साठ, दो रुपये के साठ सिक्के हो गए, पाँच रुपये के एक्स बराबर बीस, बीस सिक्के ही होंगे, है ना, ठीक है। एक सौ साठ में से अस्सी गया तो अस्सी सिक्के बचेंगे, या फिर बीस यहाँ रख दो तो बीस चौक अस्सी, एक सौ साठ माइनस अस्सी, अस्सी आएगा। तो आंसर ये बनेगा आपका, ये उत्तर बनेगा, है ना, ठीक है, कि एक रुपये के सिक्कों की संख्या अस्सी है, साठ और ये बीस, अपने हिसाब से लिख लेना आप, ठीक है। चौदह नंबर का सवाल, चौदह नंबर में समीकरण है, क्या उत्तर आएगा इसका, छः माइनस तीन तीन जेड बराबर, चौदह का आंसर आएगा छः माइनस तीन तीन, तीन, तीन बटा दो, इसका उत्तर आएगा तीन बटा दो। पंद्रह, पंद्रह नंबर को हल करेंगे तो पंद्रह नंबर का उत्तर आएगा तीन एक्स, एक्स बराबर पाँच, एक्स का मान पाँच आएगा पंद्रह में, सोलह में पाँच ही आएगा ना, नौ, हाँ ठीक है। सोलह, सोलह की बात करें तो तीन एक्स, पाँच एक्स, पाँच एक्स, एक्स बराबर ज़ीरो आएगा, कुछ नहीं बचेगा, ज़ीरो बचेगा शायद, ज़ीरो चार है ना, ज़ीरो सात माइनस तीन चार, या ज़ीरो आएगा। सत्रह, सत्रह की बात करें, सत्रह का उत्तर क्या आएगा, पाँच एक्स माइनस चार एक्स, एक्स बराबर चालीस, सत्रह का उत्तर आएगा एक्स बराबर चालीस, है ना, ठीक है, चालीस आएगा ना, एक बार देख लेता हूँ, पाँच एक्स चार एक्स यस एक्स बराबर चालीस, सही है। अठारह, अठारह का उत्तर क्या आएगा, two x by three plus one, seven x by पंद्रह, टू, टू एक्स बाई थ्री दस एक्स, दस एक्स बाई पंद्रह माइनस सात एक्स बाई पंद्रह, तीन एक्स बाई पंद्रह, एक्स बटा पाँच बराबर दो, एक्स बराबर दस। अठारह का आंसर एक्स बराबर आएगा दस, दस ही आएगा ना, बीस बाई तीन, हाँ दस ही आएगा। उन्नीस, उन्नीस की बात करें तो थ्री वाई सात बटा तीन, उन्नीस का आंसर आएगा वाई बराबर सात बटा तीन, है ना, ठीक है। Two y plus y three y, three y बराबर इक्कीस बटा तीन, है ना, थ्री वाई बराबर, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ सात बटा तीन सही है। बीस, बीस का उत्तर, बीस का आंसर आएगा पाँच एम टू एम, एम बराबर चार बटा पाँच, बीस का उत्तर आएगा एम बराबर चार बटा पाँच, है ना, चार बाई पाँच ही आएगा ना, टू एम फोर जेड चार बाई पाँच, ठीक है, बीस का उत्तर। इक्कीस पर आ जाते हैं, इक्कीस की बात करें, सवाल नंबर इक्कीस की है ना, ठीक है, इक्कीस की यदि हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या है भैया, दो अंकों वाली दी गई एक संख्या के अंकों का योग नौ है, ठीक है, इस संख्या के अंकों के स्थान बदलकर प्राप्त संख्या दी गई संख्या सत्ताईस अधिक है, ठीक है, है ना, दी गई संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है, अंकों का योग नौ है। चलो इक्कीस वाला कैसे करेंगे, माना संख्या क्या माना एक्स वाई, इकाई वाई और दहाई क्या माना एक्स, ध्यान देना है ना, अपनी भाषा में लिखना है आपको इसको, ठीक है। सबसे पहले क्या लिखोगे कि माना कि इकाई अंक वाई है तथा संख्या का दहाई अंक एक्स है, इस प्रकार संख्या एक्स वाई है, ऐसा लिखोगे, ठीक है। मैंने वो संख्या मानी एक्स वाई और इसके अंकों का योग, और इस संख्या के अंकों का योग एक्स प्लस वाई बराबर नौ दिया है, प्रश्न अनुसार अंकों का योग नौ है, तो एक्स प्लस वाई बराबर नौ, ये बनेगा समीकरण एक, है ना। आगे अब क्या बोला, इस संख्या के अंकों के स्थान बदलकर प्राप्त संख्या, है ना, तो संख्या के अंकों का स्थान बदलने पर प्राप्त संख्या दी गई संख्या से सत्ताईस अधिक है, तो सीधे लिख देना संख्या के अंकों को बदलने पर प्राप्त संख्या दी गई संख्या से सत्ताईस अधिक है। आई बात समझ में, ठीक है। तो प्राप्त संख्या दी गई संख्या सत्ताईस अधिक है, इसको मैं रफ में बताता हूँ क्या कहने का मतलब है इसका, है ना। ओरिजिनल संख्या एक्स वाई मानी, यदि अंकों को बदल देंगे तो वाई एक्स हो जाएगी, ओरिजिनल संख्या क्या मानी हमने, एक्स वाई, और यदि अंकों को बदल दें तो संख्या क्या हो जाएगी, वाई एक्स, है ना, ठीक है। तो सवाल ने यही बोला है, दी गई संख्या के अंकों को बदलने पर प्राप्त संख्या ओरिजिनल संख्या से सत्ताईस अधिक है। आई बात समझ में, ठीक है, सत्ताईस अधिक है, इसकी तुलना में ये संख्या सत्ताईस अधिक है। यदि इसकी तुलना में सत्ताईस अधिक है तो बड़े में से छोटे को माइनस करके बराबर सत्ताईस, ऐसा एक समीकरण बनेगा। यदि कोई नंबर किसी से, यदि इससे सत्ताईस अधिक है तो बड़े में से छोटे का अंतर सत्ताईस आएगा कि नहीं आएगा। जैसे फॉर एग्जांपल एक नंबर है दस और एक नंबर है सैंतीस, तो अब एक उदाहरण दे रहा हूं अलग से, बताइए इसकी तुलना में सत्ताईस अधिक है कि नहीं है। यदि इसकी तुलना में सत्ताईस अधिक है तो सैंतीस माइनस दस, बड़े में से छोटे को माइनस करके बराबर सत्ताईस सिद्ध हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो सत्ताईस अधिक है तो बड़े में से छोटे से माइनस करके बराबर सत्ताईस, ऐसा कतई नहीं लिख सकते आप, ये सिर्फ समझाने के लिए लिखा है मैंने। आई बात समझ में ना, आप ऐसा लिखेंगे, ठीक है, ये सब आपके दिमाग में चलेगा, ठीक है। अब इकाई दहाई में अलग अलग कैसे करें, इकाई को अलग करने के लिए एक का गुणा, दहाई को अलग करने के लिए दस का गुणा, तो दहाई में दस का गुणा करेंगे दस वाई हो जाएगा, है ना। इसको ऐसे नहीं लिखोगे आप, है ना, इसका मतलब एक सौ गुणा वाई हो गया। इसको डायरेक्ट कैसे लिखेंगे आप, टेन वाई प्लस एक्स, और इसको लिखेंगे आप, है ना, टेन वाई प्लस एक्स लिखोगे ना इसको, इकाई में एक का गुणा तो एक्स इंटू वन एक्स ही आएगा, ठीक है। और यहाँ की यदि हम बात करें तो टेन वाई हो जाएगा, ठीक है। इधर की बात करें, इधर हो जाएगा टेन एक्स प्लस वाई, बताइए ऐसा हो जाएगा। अब इसमें से इसको मैं यहाँ ब्रैकेट लगा लेना ना, क्योंकि माइनस साइन है ना, बराबर सत्ताईस। अब ये समीकरण आप हल करोगे, ये समीकरण जब आप हल करोगे तो अब सुनिए ये कहानी कैसे लिखेंगे, तो एक्स प्लस वाई बराबर नौ समीकरण है, ठीक है। अब आप सीधे ये वाली कहानी लिखोगे, ठीक है, कि अंकों के स्थान को बदलने पर प्राप्त संख्या सत्ताईस अधिक है, अंकों को बदलने पर प्राप्त संख्या सत्ताईस अधिक है, ठीक है। तो पहली संख्या है ना, अंकों को बदलने पर प्राप्त संख्या सत्ताईस अधिक है, ठीक है। या फिर ऐसा लिख दो पहले कि हम जानते हैं कि, हम जानते हैं कि वास्तविक संख्या बराबर टेन एक्स प्लस वाई। पहले ये वाला रूप दिखाना पड़ेगा ना इनका। हम जानते हैं कि वास्तविक संख्या बराबर टेन एक्स प्लस वाई, ठीक है। अंकों को बदलने पर प्राप्त संख्या बराबर टेन वाई प्लस एक्स, ये वाली संख्या आई बात। पहले इन दोनों का ये रूप दिखा दो, ठीक है। अब लिखो कहानी, है ना, ठीक है, कि अंकों को बदलने पर प्राप्त संख्या सत्ताईस अधिक है। प्रश्न अनुसार अंकों को बदलने पर प्राप्त संख्या सत्तावीस अधिक है। ठीक है, है ना, अच्छा सवाल है ये, है ना, ठीक है। अब अच्छा सवाल तो है, लेकिन मैं इसको भी ओरली कर सकता हूँ, ठीक है, ओरली करके आपको दिखा दूंगा कैसे होगा, ठीक है। है कुछ नहीं, बस वो कहानी अब लिखनी पड़ेगी ना, ड्रामा तो करना पड़ेगा हमें। अंकों को बदलने पर प्राप्त संख्या सत्ताईस अधिक है, अतः हमें निम्न समीकरण प्राप्त होता है, ये वाला समीकरण प्राप्त होगा ना, अतः हमें निम्न समीकरण, शॉर्ट में लिख रहा हूं, प्राप्त होता है। कौन सा समीकरण भैया? ये वाला, ten y plus x minus ten x plus y बराबर सत्ताईस। चलो इसको अब हल करेंगे, ब्रैकेट खुलेगा तो ten y minus y nine y आएगा, x minus ten x minus nine x आएगा बराबर सत्ताईस। नाइन कॉमन निकलेगा तो यहाँ से y minus x बराबर तीन आया, नाइन कॉमन निकल के बटे में जाएगा, y minus x बराबर तीन। कैसे लिखना है, पक्षांतरण वगैरह बताया मैंने, ठीक है। ये हुआ समीकरण नंबर दो। तो भैया दो समीकरण हो गए आपके पास, एक ये वाला और एक ये वाला, समीकरण नंबर एक और समीकरण नंबर दो, ठीक है। अब इन दोनों समीकरणों को हल करने पर इधर लिख देंगे हम, है ना, इधर लिख देता हूं, ठीक है। दोनों समीकरण को ऐसे मत लिखो, ऐसे लिख दो, समीकरण एक तथा दो को, इक्कीस नंबर का सवाल है, हल करने पर, समीकरण एक तथा दो को हल करने पर, है ना, एक तथा दो को हल करने पर, ठीक है। तो हल करके थोड़ा सा दिखा देना, x plus Y बराबर नौ है और y minus x बराबर क्या है, तीन, ठीक है। थोड़ा सा हल करके दिखा देना। अब इनको हल करेंगे तो आप जानते हैं कि x x cut जाएगा जब ये जुड़ेंगे आपस में, है ना, ठीक है। दोनों को जोड़ने पर, ऐसा लिख देना, दोनों को जोड़ने पर, है ना, तो x minus y y minus x बराबर नौ, और ऐसे करके प्लस कर देना, ठीक है। तो दोनों को जोड़ने पर तो x x cut जाएगा, काट के दिखाना नहीं है, y y कितना हो जाएगा, टू वाई बराबर नौ और तीन प्लस करोगे तो बारह, तो यहाँ से y बराबर क्या आ जाएगा आपका छः, ठीक है, है ना। Y का मान समीकरण एक में रखने पर, y का मान छः यहाँ रखोगे तो नौ में से छः गया तो x तीन आया, है ना, नौ में से छः गया तो x कितना है, तीन। x और y का मान ही तो निकालना था, तभी तो संख्या प्राप्त होगी ना, तो y का मान कितना आया, छः, ठीक है। तो y का मान समीकरण एक में रखने पर, है ना, तो रख देते हैं y का मान समीकरण एक में, ठीक है। तो y का मान छः रखोगे तो x plus छः बराबर नौ, तो x बराबर नौ माइनस छः कितना आ जाएगा, तीन, तो x बराबर तीन और y बराबर छः। अतः संख्या बनी, अतः संख्या एक्स वाई बराबर x क्या है तीन और y क्या है छः, तो अतः संख्या एक्स वाई बराबर छत्तीस, अतः संख्या एक्स वाई बराबर छत्तीस है ना, ठीक है। तो दी गई संख्या ज्ञात कीजिए छत्तीस। अब आप सोचेंगे सर इसमें भी दो उत्तर आएंगे छत्तीस और तिरसठ, नहीं दो नहीं आएंगे। इसमें सुनिए, इसमें उसने बोला है कि संख्या के अंकों को यदि बदल दें तो संख्या सत्ताईस अधिक हो जाती है। संख्या के अंकों को यदि बदल दे तो देखो भावनाएं समझनी पड़ती है सवाल की, भाव बिना भावनाओं के मनुष्य और इस संसार का कोई अस्तित्व ही नहीं है। भावनाओं से ही तो हैं हम पूरे के पूरे, इमोशनल हैं हम, ठीक है। अब सुनिए मेरी बात, सवाल की भावनाएं समझिए आप। सवाल की भावना क्या है कि भैया दो अंकों की एक संख्या है, यदि संख्या के अंकों को बदल दो, यदि यदि ये कंडीशन है, सच नहीं है ये, झूठ है, ये कंडीशन है, सपना देखा जा रहा है, ये एक सपना है, सच नहीं है। सच ये है ओरिजिनल संख्या एक्स वाई कि यदि संख्या के अंकों को बदल दिया जाए तो नई संख्या सत्ताईस अधिक हो जाती है, ठीक है, नई संख्या। अब उसने देखो पूछा, कितनी सहजता से आपसे पूछा है, क्या पूछा है इसमें, क्या निकालना है, दी गई संख्या ज्ञात कीजिए। सवाल की पहली लाइन क्या थी, दो अंकों की दी गई संख्या, और निकालना भी क्या है, दी गई संख्या। आई बात समझ में? तो दी गई संख्या बताइए, यही आएगी कि नहीं आएगी। नई संख्या सत्ताईस अधिक है ना, ये छत्तीस आया, नई संख्या क्या आएगी तिरसठ, तो वो तो सत्ताईस अधिक है ना, दी गई संख्या निकालनी, दी गई संख्या छत्तीस है, तो सीधे सीधे एक ही उत्तर आएगा, है ना। सवाल नंबर बाईस, दो अंकों वाली दी गई एक संख्या में एक अंक दूसरे का तीन गुना, इसके अंकों के स्थान बदलने पर प्राप्त संख्या दी गई संख्या से, ठीक है। चलो शॉर्ट में बताता हूँ, सवाल नंबर बाईस है ना, ठीक है। बात करते हैं सवाल नंबर बाईस की, है ना, इसको अपने अनुसार लिखकर देखने की प्रैक्टिस करना, ठीक है। चलिए सवाल नंबर बाईस पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या बोल रहा है, दो अंकों वाली दी गई एक संख्या में एक अंक दूसरे का तीन गुना है, एक अंक दूसरे का तीन गुना है, एक अंक एक्स है तो दूसरा अंक तीन एक्स मान ले, यदि इकाई एक्स है तो दही क्या मान ले, तीन एक्स है ना, ऐसा मान लेते इकाई दहाई, ठीक है, ये एक्स है तो इसको मान लेते तीन एक्स, तीन गुना है, ठीक है, है ना, का तीन गुना है। इसके अंकों के स्थान बदलकर प्राप्त संख्या को दी गई संख्या में जोड़ने पर अट्ठासी प्राप्त होता है ना, इसके अंकों के स्थान को बदलने पर प्राप्त संख्या को इसमें जोड़ने पर अट्ठासी प्राप्त होता है, ठीक है। एक्स तीन एक्स और एक संख्या बना लो एक्स और तीन एक्स ऐसे करके, ये इकाई और ये दहाई, इन दोनों को जोड़ने पर क्या प्राप्त होता है, अट्ठासी। तो इकाई दहाई को अलग अलग कैसे करेंगे, दहाई में दस का गुणा होगा दहाई में किसका गुणा होगा, दस का, तो तीस एक्स प्लस इसमें एक का गुणा होगा तो एक्स, है ना। इधर इसको इकाई दहाई में अलग अलग करें, दहाई में दस का गुणा तो एक्स इंटू दस दस एक्स, और इसमें एक का गुणा तो ये कितना आ जाएगा, तीन एक्स। ये किसके बराबर है, अट्ठासी, है ना। तो चलिए टोटल कितना हो गया, तीस इकतीस और तेरह, चौवालीस एक्स बराबर अट्ठासी। तो बताइए एक्स बराबर कितना आ गया, दो, है ना। एक्स बराबर आया दो, एक्स बराबर दो। तो दी गई संख्या ज्ञात कीजिए, दी गई संख्या दो, दो अंकों वाली दी गई एक संख्या में एक अंक दूसरे का तीन गुना है, ठीक है, है ना। एक अंक, इसमें दो उत्तर आएंगे भैया, है ना। तो एक अंक दो आएगा, दूसरा दो तिया छः, तो या तो बासठ या फिर छब्बीस, है ना, है ना। एक अंक दो छः, इसमें कोई ऐसा नहीं बोला कि दी गई संख्या निकालो, एक अंक दूसरे का तीन गुना है, तो या तो इसका भी ये तीन गुना हो सकता है, इसका भी ये तीन गुना, दोनों ओर से किसी, ऐसा नहीं बोला ना दहाई इकाई का तीन गुना या इकाई दहाई का नहीं, कोई भी किसी का तीन गुना। तो संख्या ऐसी लेके भी चालू कर सकते हो आप, ऐसी लेके भी, ठीक है। तो बासठ छब्बीस दोनों उत्तर आएंगे, अपनी भाषा में लिखना है। तेईस नंबर का सवाल, शोभो की माँ की आयु शोभो की आयु की छः गुनी है, पाँच वर्ष बाद शोभो की आयु उसकी माँ की वर्तमान आयु की एक तिहाई हो जाएगी। Okay, this is very good सवाल, है ना, अच्छा सवाल है। शोभो की माँ की आयु शोभो की आयु की छः गुनी है, शोभो की माँ की आयु शोभो की आयु की छः गुनी, शोभो की छः गुनी है माँ की आयु, ठीक है, है ना। इसके बाद पाँच वर्ष बाद शोभो की आयु उसकी माँ की वर्तमान आयु की एक तिहाई, पाँच साल बाद, ये वर्तमान है भैया, और पाँच वर्ष बाद, ये पाँच वर्ष बाद यहाँ ले लेता हूँ मैं, है ना, ठीक है। तो क्या बोला है, शोभो की माँ की आयु शोभो की आयु की छः गुनी है, पाँच वर्ष बाद शोभो की आयु उसकी माँ की वर्तमान आयु की एक तिहाई हो जाएगी। पाँच वर्ष बाद शोभो की आयु, पाँच वर्ष बाद शोभो की आयु उसकी माँ की वर्तमान आयु की एक तिहाई हो जाएगी, वर्तमान आयु की एक तिहाई हो जाएगी, माँ की वर्तमान आयु का एक तिहाई। पांच वर्ष बाद शोभो की आयु यहां, यहां जो शोभो की आयु है वो माँ के वर्तमान से, माँ का पांच साल बाद का नहीं, माँ के वर्तमान से शोभो के पांच साल बाद की तुलना, ये तुलना है। इसका एक तिहाई, तो छः का एक तिहाई बताइए दो आएगा कि नहीं आएगा। तो क्या हो गया रेशियो वन सिक्स टू, इसका छः का एक तिहाई दो यूनिट। तो हमारी रेशियो की नकली भाषा में, तो यदि शोभो की आयु वन एक्स है तो माँ की आयु सिक्स एक्स, या फिर डायरेक्ट शॉर्ट में निकालें तो शॉर्ट में तो वैसे ही उत्तर आ जाना इसका सीधे। देखिए शॉर्ट में कैसे आएगा, one ratio six ratio two हो गया ना, ऐसे करके रेशियो बन गया। क्या दिया इसमें, उनकी आयु ज्ञात कीजिए, उनकी यानी कि इनकी शोभो और माँ की वर्तमान आयु निकालनी है। अब सुनिए मेरी बात, क्या है कहानी, एक से दो में एक यूनिट का अंतर है, अच्छा है पाँच साल का मार्जिन है कि नहीं है, तो शोभो की यहाँ की आयु और यहाँ की आयु में पाँच साल का अंतर है, तो रेशियो की भाषा में अंकों में एक का अंतर है। ये एक बराबर कितना साल है, पाँच साल। यदि एक बराबर पाँच साल तो शोभो की वर्तमान आयु एक ही है किस्मत से, तो एक बराबर शोभो की वर्तमान आयु पाँच साल आ गई और माँ की वर्तमान आयु छः पंजे तीस साल। भैया एक, एक बराबर पाँच तो एक बराबर पाँच और छः बराबर छः पंजे तीस, तो शोभो की वर्तमान आयु पाँच साल और माँ की वर्तमान आयु तीस साल। अब यदि बेसिक से करना है एक्स लगा के तो शोभो की आयु एक्स मान लो शोभो की आयु क्या मान लो, एक्स, तो माँ की आयु क्या हो गई, छः गुनी सिक्स एक्स, और इसका एक तिहाई, तो छः एक्स का एक तिहाई करके दिखा दो आप। और इस प्रकार शोभो की पांच साल बाद की आयु को क्या बोल दो, दो एक्स। क्लियर है, ठीक है। अब सुनिए मेरी बात, क्या है कहानी, दो एक्स बोल दे इसको। अब आप जानते हैं, ठीक है, है ना, कि शोभो की आयु का अंतर है ना, शोभो की आयु का अंतर, या फिर यहां से ये ले लो कि भैया पांच साल बाद शोभो की आयु, पांच साल बाद शोभो की आयु क्या हो जाएगी, एक्स प्लस पाँच, है ना। आपको लिखना है, देखो, है ना। इसके बाद क्या करोगे, वीडियो रिपीट कर करके देखना और अपनी भाषा बनाना, है ना। पाँच साल बाद शोभो की आयु क्या हो जाएगी, एक्स प्लस पाँच। अरे पाँच साल में शोभो की आयु पाँच साल बढ़ेगी और शोभो की आयु एक्स प्लस पाँच दो एक्स के बराबर दिए कि नहीं दिए, ये बराबर हो जाएंगे। अरे ये भी तो पाँच साल बाद शोभो की आयु है और पाँच साल बाद की शोभो की आयु एक्स प्लस पाँच करके बना सकते हो आप। तो यहाँ की शोभो की आयु है और शोभो की आयु इसमें पाँच जोड़ के दोनों ही शोभो की आयु, दोनों को बराबर रख दोगे, दोनों को बराबर रखोगे टू एक्स में से एक्स जाके माइनस होगा तो एक्स बराबर पाँच आ जाएगा। एक्स बराबर पाँच यहाँ रखोगे तो पाँच और पाँच छंग तीस, तो पाँच साल तीस साल आयु आ जाएगी शोभो और उसकी माँ की। तो उत्तर आएगा पाँच साल और तीस साल। चलिए चौबीस नंबर के सवाल पर आ जाता हूँ। चौबीस नंबर का सवाल क्या कह रहा है देख लेते हैं, है ना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। अरे यार सारे ही सवाल तो करवा दिए मैंने, हाँ आपको होमवर्क दिया था ना मैंने तो। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, चौबीस पर आ जाते हैं, है ना, ठीक है। सवाल नंबर चौबीस क्या कह रहा है, चौबीस नंबर का सवाल, x by two minus x by three, एक मिनट बताता हूँ उत्तर, एक्स बाई सिक्स नौ बाई बीस, एक्स बाई सिक्स बराबर नौ बाई बीस, दो तिया छः, सत्ताईस बटा दस आएगा। एक बार और चेक कर लेता हूँ ना चौबीस का उत्तर, एक्स बाई छः बराबर नौ बाई बीस, है ना, दो तिया छः दो दस, है ना, सत्ताईस बटा दस आएगा एक्स का वैल्यू, ये आंसर आएगा चौबीस का। या फिर इसको ज़्यादा से ज़्यादा टू पॉइंट सेवन लिख सकते हैं आप, ठीक है। चलिए पच्चीस की बात करें, पच्चीस का उत्तर क्या आएगा, एलसीएम आएगा बारह, दो छंग बारह, सिक्स एन, है ना, चार तिया बारह माइनस नौ एन, ठीक है, छः दूनी बारह प्लस दस एन बटा में क्या है बारह, बारह इंटू इक्कीस। चलिए तो दस और छः सोलह, सोलह माइनस नौ सात, सात एक्स बराबर बारह, सात तिया इक्कीस, तो बारह तिया छत्तीस, एक्स बराबर छत्तीस, पच्चीस का उत्तर आएगा छत्तीस, है ना। छब्बीस, छब्बीस की बात करें तो छब्बीस का उत्तर क्या आएगा, एक मिनट, छब्बीस का उत्तर आएगा एक्स माइनस आठ एक्स बाई तीन plus five x by two बराबर सत्रह बाई छः माइनस सात।
है ना, ठीक है। तो यहाँ से यदि हम देखें तो छः एक्स माइनस सोलह एक्स, छः एक्स माइनस सोलह एक्स प्लस पंद्रह एक्स बटा छः बयालीस, सत्रह माइनस बयालीस माइनस पच्चीस बटा छः, है ना, छः सत्ते बयालीस, बयालीस में से सत्रह गया तो यस माइनस पच्चीस बटा छः, है ना, छः से छः गया, ठीक है। छः एक्स माइनस एक्स पाँच एक्स, पाँच एक्स बराबर माइनस पच्चीस तो एक्स बराबर माइनस पाँच, छब्बीस का आंसर आएगा एक्स बराबर माइनस पाँच, है ना। सत्ताईस, सत्ताईस की बात करें तो सत्ताईस, पाँच एक्स तीन एक्स दो एक्स पच्चीस माइनस नौ सोलह, एक्स बराबर आठ आएगा शायद इसका आंसर, चेक कर लेता हूँ एक बार और, तो एक आठ माइनस तीन, यस आठ आएगा। अट्ठाईस, है ना, ये आपको स्टेप बाय स्टेप लिखना है पूरा यदि आए सवाल तो। थ्री, है ना, ठीक है, ट्वेल्व बारह, बारह के बाद बारह तीन, नौ टी माइनस छः माइनस छः माइनस तीन चौक बारह माइनस आठ टी माइनस बारह, है ना, ठीक है, तीन चौक बारह, चार दूनी आठ, माइनस आठ टी माइनस बारह, ठीक है, प्लस बारह टी, है ना, ठीक है, प्लस बारह टी बराबर दो बटा तीन, है ना, ठीक है। तो नौ माइनस आठ टी, तेरह टी माइनस अठारह बराबर आठ, है ना, छब्बीस, टी बराबर टू आएगा इसका आंसर, है ना, टी बराबर टू, ठीक है, टी बराबर टू। अट्ठाईस का आंसर टी बराबर टू। उनतीस की बात करें, उनतीस, two m minus m, m plus one by two बराबर three minus m plus two, five minus m by three, है ना, थ्री एम प्लस थ्री बराबर टेन माइनस टू एम, है ना, फाइव एम बराबर सात, एम बराबर सात बटा पाँच। ये आंसर आएगा उनतीस का, है ना। उनतीस के बाद तीस, हरी और हरी की वर्तमान आयु पाँच बटा सात है, अब से चार वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात तीन बटा चार हो जाएगा, उनकी वर्तमान आयु ज्ञात करें, ठीक है। पाँच सात तीन चार है ना, चार वर्ष, ठीक है, दो छः और आठ, ठीक है, पाँच और छः, एक बराबर चार, तो बीस और अट्ठाईस आएगा। तीस का आंसर आएगा बीस और अट्ठाईस। और आप जानते हैं इकतीसवां सवाल तो मैं आपको करवा चुका हूं। तो भैया ये कहानी है, क्लियर, समीकरण की, ठीक है। चलिए अब चलते हैं हम आगे, है ना, ठीक है। इन क्वेश्चंस को करके देखें, थोड़ी प्रैक्टिस करें, है ना, ठीक है। देखिए मैं आपको एक बात एक बात बता दूं, हम बहुत ज़्यादा maths पढ़ रहे हैं, इतना maths कोई नहीं पढ़ रहा होगा MPPSC MAINS में स्पेशली, ठीक है, है ना। तो हमारा स्कोर maths में अच्छा ही जाने वाला है, ठीक है, इतना कोई नहीं पढ़ने वाला है ना। चलिए ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।